Hello student, welcome to our youtube channel commerce proficiency. आज ही क्लास में हम कवर करेंगे operating ratio. इससे पहले वाली क्लास में हमने कवर किया था ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो। अगर अभी तक आपने लास्ट वीडियोस नहीं देखी देखिए तो आपकी आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe नहीं किया, subscribe कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो। operating ratio कहती है कि जो ये रेशियो मेजर करती है प्रपोर्शन एंटरप्राइज का cost of revenue from operation and operating expenses. कहते हैं इसमें देखा जाता है कितना प्रपोर्शन है enterprise cost of revenue from operation और operating expenses का किसके comparatively revenue revenue from operation comparatively कितनी cost of revenue from operation पड़ रही है और कितने operating expenses आ रही है। तो यहाँ पे operating ratio calculate करने के लिए जब cost of revenue from operation में ऐड कर दिया जाता है operating एक्सपेंसेस को और माइनस कर दिया जाता है ऑपरेटिंग इनकम को, तो डिवाइड करने पे revenue from operation into hundred करने से हमारे पास operating ratio आ जाएगी। इसमें सिर्फ हमने operating एक्सपेंसेस लेने हैं और ऑपरेटिंग इनकम ही लेने हैं, non operating expense non operating income है जो नहीं लेनी। Operating expenses operating इनकम ये वो एक्सपेंस और वो इनकम होते हैं जो बिजनेस के ऑपरेशंस के रिगार्डिंग होती है। अगर हम एग्जांपल लें कि अगर मान लो कि हमारा काम है कपड़े को बेचना, यानी कि जो बिजनेस है वो क्लॉथ के रिगार्डिंग है, तो जितना भी एक्सपेंस होगा क्लॉथ के रिगार्डिंग और जितना भी इनकम होगा क्लॉथ के रिगार्डिंग, उससे रिलेटेड जितना भी हमारे ट्रांजेक्शन बनती है एक्सपेंसेस और इनकम के रिगार्डिंग, वो सारी की सारी हमारी ऑपरेटिंग कहलाएगी। कहते हैं cost of revenue from operation कैसे कैलकुलेट करते हैं, जब ओपनिंग स्टॉक के अंदर ऐड कर दिया जाता है नेट परचेज को और डायरेक्ट एक्सपेंसेस को ऐड कर दिया जाता है, जिसमें कैरीज आ जाते हैं, वेजेस आ जाते हैं, और क्लोजिंग स्टॉक को माइनस करने पे हमारे पास cost of revenue from operation आ जाता है। इसका नेक्स्ट मेथड होता है जब रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के अंदर माइनस कर दिया जाता है ग्रॉस प्रॉफिट को, तब भी हमें कॉस्ट रिवेन्यू ऑफ ऑपरेशन बचा जाता है। operating एक्सपेंस में कौन से एक्सपेंस आ जाते हैं जो बिजनेस के ऑपरेशन के रिगार्डिंग होते हैं, जैसे एम्प्लॉय बेनिफिट एक्सपेंसेस हो गया, डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन खर्चे हो गए हैं, अदर एक्सपेंसेस में ऑफिस और एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन का खर्चा, डिस्काउंट आ जाता है, बैड डेट आ जाते हैं, इंटरेस्ट ऑन शॉर्ट टर्म लोन्स आ जाते हैं। इनकम के अंदर कौन सी इनकम आएंगी, ट्रेडिंग कमीशन रिसीव जैसे कैश डिस्काउंट रिसीव, ये सारे हमारे क्या है ऑपरेटिंग इनकम आ जाएगी। अटेंशन में कहते हैं कि डेप्रिसिएशन और जो अमोर्टाइजेशन एक्सपेंसेस है वो इंक्लूड किए जाएंगे operating एक्सपेंसेस के अंदर। जो स्पेयर पार्ट्स और लूज टूल्स होते हैं उनको इन्वेंट्री में हम शामिल नहीं करेंगे क्योंकि इसको एक्सक्लूड करना है। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जो नोट रखने वाली चीज़ ये है कि जो नॉन ऑपरेटिंग खर्चे होते हैं जैसे loss on sale of fixed assets, loss from fire, income tax, charities and donations, finance charges relating to interest on long term debt and interest on debenture, इन सबको हम इग्नोर करेंगे जब ये रेशियो operating ratio कैलकुलेट की जाएगी, क्योंकि ये खर्चे कौन से नॉन ऑपरेटिंग खर्चे होते हैं। Loss on sale of fixed asset, कई बार क्या होता है कि जब हमारा मान लो कि बिजनेस है कपड़े का है, तो कपड़े को रखने के लिए जो लकड़ी वगैरह का सामान इस्तेमाल किया जाता है या कस्टमर के बैठने के लिए जो फर्नीचर वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है, अगर वो लकड़ी का सामान बेच दिया जाता है तो उसको बेचने से यानी फिक्स्ड असेट्स को अगर सेल करने से कुछ लॉस हो जाता है तो ये हमारा ऑपरेशन नहीं आएगा, क्योंकि ये नॉन ऑपरेटिंग में आ जाएगा, क्योंकि हमारा जो बिजनेस है वो कपड़े का है, कपड़े के रिगार्डिंग जो ट्रांजेक्शन होगी वो ऑपरेटिंग कहलाएंगी। जो उसके अलावा जितनी भी ट्रांजेक्शन आएंगी, जितनी भी एक्सपेंसेस या फिर इनकम्स होंगी वो नॉन ऑपरेटिंग का ही हिस्सा होंगी। कहते कि इनको इग्नोर किया जाएगा सबको, तो कहते हैं ऐसी जो नॉन ऑपरेटिंग इनकम होती है, जैसे यहाँ पे हमने loss on sale of fixed assets लिया था, ऐसे प्रॉफिट भी हो सकता है सेल करने पे फिक्स्ड असेट्स को, और जब इंटरेस्ट और डिविडेंड रिसीव होता है इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर उनको भी इग्नोर किया जाएगा। ऑब्जेक्ट कहते हैं कि इसका ऑब्जेक्ट क्या है या सिग्निफिकेंस क्या कहते हैं, जो ये operating ratio होती है मेजरमेंट करती है operating efficiency के बीच में और profitability के बीच में, बिजनेस एंटरप्राइज का कितना operating efficiency और कितनी उसकी profitability है। जो ये रेशियो ये इंडिकेट करते हैं कितनी परसेंटेज है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की जो अब्जॉर्ब करती है cost of revenue from operation और ऑपरेटिंग खर्चों को, यानी कितना का रेवेन्यू जो जनरेट किया गया एंटरप्राइज द्वारा जिससे उसके खर्चे अब्जॉर्ब हो जाएँ, चाहे वो cost of revenue from operation चाहे उसके ऑपरेटिंग खर्चे हों। लोअर द operating ratio कहता है कि अगर ये मान लो रेशियो कम हो जाती है तो ये कहता है better it is because it will leave higher margin of profit on revenue from operation. कहता है ये अगर operating ratio कम हो जाएगी, operating ratio कम होने का मतलब क्या है कि जो cost of revenue from operation जो ऑपरेटिंग खर्चे कम हो जाते हैं, तो कहते हैं इसका बेनिफिट मिलने वाला है कि जो प्रॉफिट होता है हायर मार्जिन हो जाएगा उसका, क्योंकि हम जानते हैं कि एक्सपेंस यानी कॉस्ट प्लस में ऑपरेटिंग खर्चे डिवाइड गया हुआ है रिवेन्यू से, तो अगर ये रेशियो कम है तो मतलब कि हमारी कॉस्ट कम है और ऑपरेटिंग खर्चे कम है, तो इसमें प्रॉफिट क्या होगा हमारा ज़्यादा ही आएगा। नेक्स्ट हमारे पास इसका एग्जाम्पल कवर करते हैं। स्टेटमेंट में लिखा है कि यहाँ पे operating ratio कैलकुलेट करनी है, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन गिवन है, revenue from operation return given है, तो हमें रिटर्न माइनस करके जो नेट रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है जो कैलकुलेट हो जाएगी। जो cost of revenue from operation given है और सेलिंग के खर्चे गिवन है, तो इसके अलावा हमारे पास खर्चे हैं जो एडमिनिस्ट्रेशन का खर्च है और ऑपरेटिंग इनकम है। तो जैसे हमें एग्जांपल में जो डाटा चाहिए उसके हिसाब से हम डाटा कलेक्ट करते हैं। तो cost of revenue from operation है जो हमारे पास गिवन है। नेक्स्ट ऑपरेटिंग एक्सपेंस हम कैलकुलेट करते हैं और हमारे पास ऑपरेटिंग इनकम्स है जो वो, वो भी गिवन है, ऑपरेटिंग इनकम भी गिवन है, तो हमें फॉर्मूले के लिए जो चाहिए वो हम यहाँ पे कलेक्ट करते हैं डाटा। सबसे पहले हम ऑपरेटिंग एक्सपेंस लेते हैं। ऑपरेटिंग एक्सपेंस में मेरे पास दो एक्सपेंस गिवन है, एक तो गिवन है सेलिंग का खर्चा चालीस हज़ार से, दूसरा गिवन है एडमिनिस्ट्रेशन का खर्चा बीस हज़ार से। तो हमारे पास टोटल ऑपरेटिंग एक्सपेंस आ गए सिक्सटी थाउजेंड से। हमें operating ratio कैलकुलेट करने के लिए, operating ratio कैलकुलेट करने के लिए जो डाटा चाहिए होता है cost of revenue from operation, cost of revenue from operation, इसमें प्लस कर देते हैं ऑपरेटिंग खर्चे, और माइनस कर देते हैं operating income. Operating income minus करके और इसको डिवाइड कर देते हैं जब हम नेट रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से, net revenue from operation multiple कर देते हैं इसको हंड्रेड से, तो हमारे पास operating ratio आ जाती है। Cost of revenue from operation जो ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन के अंदर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से, ऑपरेटिंग एक्सपेंस अभी कैलकुलेट किया हमने सिक्सटी थाउजेंड से, ऑपरेटिंग इनकम ऑलरेडी गिवन है टेन थाउजेंड से। नेट रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन कैसे कैलकुलेट करेंगे, revenue two lakh sixty thousand से, इसमें से रिटर्न माइनस कर देता है टेन थाउजेंड की, तो हमारे पास टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है जो आ जाएगा। मल्टीपल करके हंड्रेड से, तो इस सबको सोल्व आउट करके हमारे पास बनता है two lakh divide by two fifty into में हंड्रेड कर देंगे तो हमारे पास एट्टी परसेंट है जो operating ratio आ जाएगी। I hope ये सब क्लियर हो गया होगा आपको बच्चों। नेक्स्ट एग्जाम्पल करते हैं इसी टॉपिक का। स्टेटमेंट कवर करते हैं, कहता है operating ratio कैलकुलेट करनी है, net revenue from operation given है आठ लाख रुपए से, cash revenue from operation given है दो लाख रुपए से, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो बीस परसेंट है, ऑफिस एंड सेलिंग का जो खर्चा है वो साठ हज़ार रुपये है, डेप्रिसिएशन है जो बीस हज़ार है, loss on sale of plant दस हज़ार है। तो यहाँ पे हमें डाटा चाहिए cost of revenue from operation. Cost of revenue from operation के लिए हमें डायरेक्टली कॉस्ट गिवन नहीं है, तो हम कैलकुलेट करेंगे इसको अनदर वे से। कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम जब नेट रिवेन्यू में से घटा दें ग्रॉस प्रॉफिट तो हमारे पास क्या आ जाएगी, कॉस्ट आ जाएगी। हम जानते हैं कि जब हम cost of revenue from operation, revenue from operation के अंदर ऐड कर देते हैं ग्रॉस प्रॉफिट को, तो हमारे पास नेट रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आ जाती है, नेट रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आ जाती है। जैसे हम कॉस्ट प्लस प्रॉफिट करके सेल प्राइस करते हैं, वैसे cost of revenue from operation में अगर ग्रॉस प्रॉफिट को ऐड कर दे जाए तो नेट रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है जो आ जाता है, जिसे नेट सेल भी बोल सकते हैं। तो हमारे पास जो डाटा गिवन है वो गिवन है नेट रिवेन्यू का और ग्रॉस प्रॉफिट का, तो यहाँ से हम cost of revenue from operation का जो कैलकुलेट कर सकते हैं। Cost of revenue from operation कैसे कैलकुलेट करेंगे, नेट रिवेन्यू मैं एज इट इज रखती हूँ, ये ग्रॉस प्रॉफिट उस साइड जाके माइनस का हो जाएगा। नेट रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन आठ लाख रुपए से गिवन है और जो ग्रॉस प्रॉफिट है कहता हूँ ट्वेंटी परसेंट है, सेल का ट्वेंटी परसेंट करेंगे तो हमारे पास जो नेट रिवेन्यू आठ लाख है, आठ लाख का जब हम बीस परसेंट करें तो हमारे पास एक लाख साठ हज़ार से आ जाएगा। तो हमारे पास छः लाख चालीस हज़ार से के आगे कॉस्ट आ गई है। ऑपरेटिंग एक्सपेंस आते हैं नेक्स्ट। ऑपरेटिंग एक्सपेंस में हमारे पास दो खर्चे दे रखे हैं, ऑफिस एंड सेलिंग का साठ हज़ार से और डेप्रिसिएशन का बीस हज़ार से, तो अस्सी हज़ार हो जाएगा।
अस्सी हज़ार हमारे पास ऑपरेटिंग है जो एक्सपेंस आ चुके हैं। फॉर्मूले में पुट करते हैं वैल्यू। operating ratio कैसे निकालते हैं हम, जब हम cost of revenue from operation में cost of revenue from operation में ऐड कर देते हैं ऑपरेटिंग एक्सपेंस और माइनस कर देते हैं ऑपरेटिंग इनकम और डिवाइड कर देते हैं नेट रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से। Net revenue from operation multiple करते हैं हंड्रेड से, तो हमारे पास है जो operating ratio आ जाता है। तो यहाँ पे छः लाख चालीस हज़ार हमने कॉस्ट कैलकुलेट की थी, एक्सपेंस एट्टी थाउजेंड से कैलकुलेट किए हैं और नेट रिवेन्यू ऑलरेडी गिवन है आठ लाख से, इंटू हंड्रेड करके हमारे पास आ जाता है नाइन्टी परसेंट से इसका रेशो। तो इस तरीके से बच्चों सम था। आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम इसका नेक्स्ट रेशो कवर करेंगे, ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशो। ऐसे ही रेगुलर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce proficiency को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करें।